हेलो गाइस, आज हम आपको बताने जा रहे हैं एकदम इजी स्नैक्स की रेसिपी। जब भी आपके यहाँ मेहमान आए आप इसे ज़रूर बनाएं, उन्हें बहुत पसंद आएगा। इसके लिए मैंने लिया है एक कप किसा हुआ चुकंदर, साथ ही एक कप मैंने ली है किसी हुई गाजर, चार पांच हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, आठ से दस मैंने ली थी बीन्स जिसको मैंने बारीक काट लिया था, दो बारीक कटे प्याज, साथ ही मैंने लिया है दो इंच अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने किस कर रखा हुआ है। साथ ही लिया है मैंने उबले हुए आलू 500 ग्राम। एक कढ़ाई में मैंने तेल गर्म करके उसमें डाला है ज़ीरा। ज़ीरा चटकने के बाद गाइस हम उसमें डालेंगे हमारी हरी मिर्ची और हम इसे अच्छे तरीके से पका लेंगे। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे हमारा अदरक का पेस्ट। और गाइस हमें इसे चलाते हुए ही पकाना है। लगभग लगभग एक मिनट लगता है और हमारा अदरक अच्छे तरीके से पक जाता है। देखिए हमारा अदरक हो चुका है और अब हम इसमें डालेंगे हमारी बीन्स और हम इसे अच्छे तरीके से चला लेंगे ताकि जो हमारी बीन्स हैं वो अच्छे तरीके से तेल के साथ सिक जाएं। और देखिए गाइस हमारी बीन्स भी हो चुकी हैं और अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज और मैं इसे अच्छे तरीके से चला लूँगी। गाइस हमें प्याज को चलाते हुए अच्छे तरीके से गोल्डन होने तक पकाना है और इसे तीन से चार मिनट ही लगते हैं और हमारी प्याज एकदम गोल्डन हो जाती है। बस ध्यान रखें कि हमें इसे चलाते हुए ही पकाना है ताकि ये जले ना। मैंने डाला है आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच ही मैंने डाला है धना पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून मैंने डाला है गरम मसाला। और मैं इसे अच्छे तरीके से भून लूँगी और गैस की फ्लेम मेरी स्लो है। और हम इस स्टेज पे मैं डालूँगी हमारा किसा हुआ गाजर और चुकंदर और इसे अच्छे तरीके से हम अपने मसालों में मिला लेंगे। और इसके बाद हमने डाला है इसमें स्वाद अनुसार नमक। गाइस मैंने एक चम्मच नमक का यूज़ किया हुआ है। और देखिए मैं कितने अच्छे तरीके से अपने मसालों को इसमें मिला रही हूँ।
गाइस, हमें इसे सिर्फ एक से दो मिनट ही पकाना है और इसके बाद हम इसमें डालेंगे हमारे उबले हुए आलू। देखिए गाइस, मैंने आलू डाल दिए हैं और मैं इसे अच्छे तरीके से इन सब के साथ मिला लूँगी। और लीजिए, तैयार है हमारी सब्ज़ी। साथ ही गाइस, मैंने चार चम्मच मैदा लिया था और इसमें मैं पानी डालकर अच्छा पतला घोल तैयार कर लूँगी। देखिए गाइस, मैंने घोल तैयार कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए। यदि हम इसे ऊपर करें तो ये एकदम नीचे बहना चाहिए। हमारा मैदा और पानी का घोल रेडी है और हम उसी आलू वाले मिक्सचर से एक छोटा सा बॉल तोड़कर उसे देखिए कुछ इस तरीके से शेप दे देंगे और फिर हम इसे मैदे में डिप करेंगे। और गाइस, मैंने ऊपर से ली हैं बारीक वाली सेवई, जिसको हमें इससे कोट करना है। देखिए गाइस, मैं कितने अच्छे तरीके से सेवई को हमारे Cutlet के ऊपर चिपका रही हूँ ताकि ये बहुत अच्छे तरीके से कोट हो जाए। और गाइस देखिए, हमारा हो चुका है और इसी तरीके से मैं सारे cutlets को ऐसे ही सेवई से कोट कर लूँगी। देखिए कुछ इस तरीके से ही करना है गाइस। और मैंने इसी तरीके से अपने सारे cutlets को सेवई के साथ कोट कर लिया है और यकीन मानिए ये बहुत टेस्टी होता है। साथ ही मैंने लिया है उबला आलू और उसमें डाला है मैं नमक, काला नमक यूज़ किया है गाइस। यदि आपके पास पनीर अवेलेबल हो तो आप इसमें आलू की जगह पनीर का भी यूज़ कर सकते हैं। और मैं इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लूँगी। गाइस, मैंने तेल गर्म किया है जो मेरा मीडियम हॉट गर्म है और उसमें मैं हमारे cutlets को डाल दूँगी और इसे अच्छे तरीके से गोल्डन होने तक पका लूँगी। गाइस, हमें इसे अच्छे तरीके से पलट पलट कर सेकना है। और देखिए हम इसी तरीके से हमारे cutlets को पलट पलट कर सेक देंगे।
हमारे कटलेट्स एकदम रेडी हैं और हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम हमारे सारे कटलेट्स को सेक लेंगे। बाकी के कटलेट्स भी गाइस मैंने डाल दिए हैं। और गाइस इसे भी चार से पाँच मिनट लगता है और हमारे कटलेट्स एकदम सेक कर रेडी हो जाते हैं। देखिए मैंने इसे अच्छे तरीके से सेक कर निकाल लिया है और रेडी हैं हमारे कटलेट्स। गाइस मैंने लिया है एक चम्मच मेयोनीज़, एक चम्मच ही मैंने लिया है टमाटो केचप और आधी चम्मच मैंने लिया था सेजवान सॉस और मैं इन्हें अच्छे तरीके से मिला लूँगी और हमारी चटनी रेडी कर लूँगी। गार्निशिंग के लिए गाइस देखिए मैंने कटलेट के ऊपर डाला है हमारा मेयोनीज़ वाला केचप। देखिए गाइस हमें कुछ इस तरीके से हमारी मेयोनीज़ वाले केचप को रखना है ताकि ये एकदम रिच टेस्ट दे सके। साथ ही मैंने यूज़ किया है गार्निशिंग के लिए हरा धनिया और मैं कुछ इस प्रकार से हमारे सारे कटलेट्स में लगा रही हूँ। साथ ही मैं ऊपर से और मेयोनीज़ डाल रही हूँ। गाइस ये ज़्यादा ना हो जाए इसलिए मुझे थोड़ा सा टाइम लग रहा है। और देखिए मैंने इस प्रकार से सारे घोंसलों को बर्ड नेस्ट को अच्छे तरीके से रख दिया है और मैं इसमें रखूँगी हमारे उबले हुए आलू के बॉल्स। और देखिए ये कितना ज़बरदस्त दिख रहा है, है ना, एकदम ज़बरदस्त। आप इसे एक बार बनाकर देखें, आपको पसंद आएगा। Do like and subscribe to my channel. Thank you.